भी लगे ना बच्चा पार्टी कि अब गिव अप करने का मन हो रहा है दी, अब लग रहा है कि नहीं कर पाऊँगा या अब डेफिनेटली मेरा सिलेक्शन नहीं हो सकता, अब तो कोई चांस नहीं क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है, ड्यूरेशन बहुत कम बचा है दी, अब ऐसा लग रहा है कि सिर्फ लूज़ हो रहा है मेरा डे बाय डे होप, या अब लिटरली मैं नहीं कर पाऊँगा, तो एक बार बस रुकना, दी की ये स्टोरी सुनना। तुम सब ने मुझे इतना सारा प्यार दिया, इतना सारा प्यार, मैं बस तुम लोग की लाइफ में ना वो होप भरना चाहती हूँ, वो भी कोई ऐसी वैसी स्टोरी से नहीं, अपनी रियल, अपनी ऑथेंटिक स्टोरी से जो मैंने फेस की अपने टाइम पे। और मैं इतनी कॉन्फिडेंटली तुमको बोल पाती हूँ कि बच्चों ढाई महीने या तीन महीने का टाइम कम नहीं होता। द रीज़न बीइंग तुमको ये स्टोरी सुनने के बाद पता चल जाएगा। हेलो बच्चा party and welcome back to the channel. तुम दी को अच्छे से जानते हो, बहुत टाइम से जानने लगे हो, खासकर जो बहुत टाइम से जुड़े हैं वो तो बहुत टाइम से जानते हैं। तो आज की जर्नी में हम आज आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि हमारी जर्नी NEET की कैसी थी। देखो, हमारी जर्नी जब शुरू हुई तब हमने ट्वेल्थ में स्कोर किया था नाइन्टी परसेंट, एग्जैक्ट नाइन्टी नहीं था एक्चुअली में, नाइन्टी से कम था, zero point four percent, but ninety percent हमने ट्वेल्थ में स्कोर किया, ठीक है। और उस स्कोर करने के बाद बिल्कुल कॉन्फिडेंट के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ हम भोपाल गए, ठीक है। और भोपाल जाने के बाद हमने अच्छे से प्रेपरेशन भी करी, मतलब मेरी प्रेपरेशन बहुत बढ़िया थी, बहुत शानदार थी लिटरली उस पर्टिकुलर टाइम पे। और उस टाइम पे जब मैंने प्रेपरेशन की तो जिन ऋषभ सर से आज आप पढ़ रहे हो पीडब्ल्यू में, वो ऋषभ सर से मैं ऑफलाइन पढ़ चुकी हूँ। And it was a kind of blessing for me, क्योंकि वो बहुत बहुत मानते थे, है ना, और बहुत समझाया, बहुत सपोर्ट किया हमेशा उन्होंने। पर आप सब अच्छा करते हो, you are a good student, आप अच्छे से प्रिपेयर्ड हो, लेकिन अगर लाइफ को आपको कुछ सिखाना होता है ना, तो लाइफ आपको सीधे तरीके से आपका गोल नहीं देती, वो आपको बहुत टेस्ट करती है। सबसे पहला टेस्ट आया मेरा, पता है, जब मैं एग्ज़ाम हॉल में गई, मैं बिल्कुल प्रिपेयर्ड हूँ कि मैं इस साल एम्स लेके जाऊँगी, ठीक है। और एम्स से भी ज़्यादा मुझे पसंद था जी एस क्षेत्र, बहुत पसंद था लिटरली मुझे। तो मैंने क्या किया, लिटरली एग्ज़ाम हॉल में जाने के बाद मुझसे एक गलती हो गई, वो गलती थी मेरी ओ एम आर फिलिंग की गलती। दी कैसे गलती हो गई और इससे आपका सिलेक्शन कैसे डिसाइड हुआ? होता है ना ऐसे ओ एम आर शीट में वन टू थर्टी क्वेश्चन एक साइड आता है, फिर थर्टी वन से लेके सिक्सटी एक साइड आता है, फिर सिक्सटी वन से लेके नाइन्टी एक तक एक साथ आता है। तो मैं उन्हीं फॉर्म्स के स्टूडेंट में थी जो पहले एक साथ ही ओ एम आर भरना प्रेफर करते थे। मैंने क्या किया कि मैंने पेपर कर लिया और एक से तीस तक वाला क्वेश्चन भरा, फिर थर्टी वन से स्टार्ट किया। एक क्वेश्चन आया बीच में, आया था उस साल cell cycle and cell division का, जिसमें वो जी नॉट फेस से रिलेटेड था, और मुझे वो बिल्कुल भी क्वेश्चन का आइडिया नहीं था, ठीक है, क्योंकि मैंने वो लाइन नहीं पढ़ रखी थी या नहीं आया उस टाइम पे याद। तो मेरे को कंफर्म था कि अगर मैं ये क्वेश्चन छोड़ भी देती हूँ ना तो भी मैं एक अच्छा स्कोर कर लूँगी, मतलब डिसेंट स्कोर रहेगा कि मुझे अच्छा गुड गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। मैंने वो क्वेश्चन पेपर में छोड़ दिया एंड लेकिन एक गलती हो गई कि मैं ये भूल गई कि मुझे ओ एम आर में भी छोड़ना था। और I guess वो thirty two thirty three number question था मेरे पेपर में, एंड फ्रॉम दी थर्टी थ्री से लेकर आप फिफ्टी नाइन सिक्सटी तक जाते हो तो सारे के सारे ओ एम आर, सारे के सारे ऑप्शन आप वैसे ही भरते जा रहे हो एकदम सीक्वेंस में कि इसका ये, इसका ये, इसका ये। और जब सिक्सटीएथ नंबर क्वेश्चन पे पहुंचा तो देखा यार भरना तो सिक्सटी चाहिए, भर तो मैं फिफ्टी नाइन रही हूँ।
उस पर्टिकुलर टाइम पे समझ में आ गया था कि बेटा नहीं हो रहा सिलेक्शन, कितनी मेहनत करी है, क्या करा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना, और नहीं हुआ तब। और उसके आगे का जो क्वेश्चन बिगड़ा वो बिगड़ा उस स्ट्रेस और उस एनजाइटी वाले हॉल में कि मतलब ख़त्म। उसके बाद तो मुझे लग रहा है कि मैंने बहुत क्वेश्चंस भरे भी नहीं, वहीं पर रोना आ रहा है कि नहीं हो सकता, और एक साल गिव अप हो गया, एक साल ख़राब चला गया। और आने के बाद जब सिलेक्शन नहीं हुआ तो बहुत सारे लोगों ने बहुत ताने मारे, बहुत ताने मारे, मतलब इतने ताने सुने कि शायद मतलब काजल दी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो दोबारा ड्रॉप ले सके। पापा ने बोला कि बेटा आप अच्छे स्टूडेंट थे, है ना, आप एक बार कोटा चले जाओ, आप एक बार अपनी प्रिपरेशन रीस्टार्ट करो। लेकिन हिम्मत नहीं थी, क्योंकि जब आप बहुत मेहनत करते हो ना और फिर अगर आप टूट जाते हो ना या गिर जाते हो ना, तो दोबारा वो काम कर पाने के लिए आपको बहुत एंथुजियाज़म और करेज चाहिए। सेम हुआ मेरे साथ। मैंने डिसाइड कर लिया कि अब NEET का एग्ज़ाम अपनी ज़िंदगी में कभी दोबारा मुड़ के नहीं देना है, कभी दोबारा मुड़ के नहीं देना है। तो मैंने उसी टाइम पे, उसी साल अपने ग्रेजुएशन का कोर्स ज्वाइन कर लिया, and that was graduation BSc biotechnology, ठीक है। और अच्छी स्टूडेंट थी मैं वहाँ पर भी, और वहाँ पे भी ज़्यादा कॉलेज वगैरह का कोई लोड नहीं था, एक से चार का कॉलेज होता था। और गलती से वहाँ पे मेरे से एक गलती हुई कि मैंने, अगर मुझे कभी ऐसा दिमाग में आता भी कि मुझे NEET की प्रिपरेशन करनी है तो शायद मैंने प्राइवेट डाल दिया होता उसमें भी, लेकिन मैंने सोचा अब तो NEET करना नहीं है तो अब रेगुलर डाल दिया मैंने, तो मुझे रेगुलरली ही कॉलेज जाना पड़ता था। That was a mistake too. अब उसके बाद फिर क्या हुआ कि अचानक से, से पहले तो मैंने सारे दोस्तों से, सारे जो मेरे क्लोज़ फ्रेंड थे उनसे सबसे कट ऑफ कर लिया। फिर एक दिन मैंने जब थोड़ा सा काम डाउन हुआ, माहौल शांत हुआ, मन शांत हुआ, तब जाके मैंने उन्हें कॉल किया। तब उन्होंने ये चीज़ समझाया कि तू कर क्या लेगी, उखाड़ क्या लेगी ग्रेजुएशन करके, है ना। And that hit me little harder, है ना। और उन्होंने समझाया कि यार तू अच्छी स्टूडेंट थी, वाज अ गुड स्टूडेंट, तू गिव अप करना डिज़र्व नहीं करती है। और बहुत समझाने के बाद, उनके बहुत मतलब मोटिवेशन के बाद मैंने डिसाइड किया कि चलो ठीक है, हाँ यार मैं अच्छी स्टूडेंट तो थी, एक चांस तो मैं और डिज़र्व करती हूँ। पर वो बहुत सारा टाइम निकल चुका था ऑलरेडी, मतलब अक्टूबर नवंबर तक तो उस साल निकल चुका था, समझ रहे हो। मतलब आप दिसंबर में हो तो आ, आप क्या ही वो करोगे, फिर आपको कैंसिल करवाना है, पापा मम्मी को मनाना है, वो अ बिग डील। फिर आ, पापा को थोड़ा बहुत वो किया, पापा देख लो यार मेरे को ग्रेजुएशन छोड़ना है। एंड उस टाइम पे माहौल बहुत गर्म सा था। और पापा का ये पर्सपेक्टिव था कि देख हमने तो तुझको शुरू में एडवाइस किया था कि आप कोटा चले जाओ, कोटा से प्रेपरेशन करो। आपका पहला डिसीजन था कि हम ग्रेजुएशन करेंगे, और अब आपका डिसीजन है कि हमको ग्रेजुएशन छोड़ना है, वो भी अभी फर्स्ट ईयर के एग्जाम होने वाले हैं और अब आपको तब छोड़ तब छोड़ना है। मतलब आपका एक साल कहाँ गया, किसी मतलब कोई एफिकेसी नहीं, कोई एफिशिएंसी नहीं, कोई रिजल्ट नहीं है। सुना थोड़ा बहुत, ठीक है। और बिहाइंड द सीन पता था कि पापा का भी जो आ, सीन है या जो पापा बोल रहे हैं जेन्यून है कि अगर मैं दोबारा ड्रॉप लेके प्रिपेयर करती हूँ तो ना मैं ग्रेजुएशन करने लायक रहूँगी और ना तो ड्रॉप नहीं हूँ, मतलब सिलेक्शन नहीं हुआ तब तो फिर कोई ऑप्शन ही नहीं बचता, है ना। ये जब जर्नी हुई, ये ख़त्म हुआ, उसके बाद थोड़ा बहुत माहौल चला, टेंशन चला, एक डेढ़ महीने के बाद वो फाइनली ग्रेजुएशन मैंने ड्रॉप आउट कर ही दिया।
पर उस साल जब ग्रेजुएशन करने के बाद पहली बात तो इतना एफिशिएंसी भी नहीं था और आप दोबारा इतनी जल्दी लग नहीं पाते, तो पता था इस साल तो नहीं हो रहा, तो उस साल तो कैसे भी कैसे भी करके निकल गया। अब आया नेक्स्ट ईयर, जब मैंने सोचा कि इस साल मैं अपना प्रॉपर हंड्रेड परसेंट दूंगी और मुझे पता है कि काजल तू एक गलती करेगी ओ एम आर फिलिंग वाली, चाहे तू कितना भी पढ़ ले, तो इस साल हम देखेंगे सबसे परफेक्ट ओ एम आर strategy. तब मैंने एक चीज़ सीखी कि एक पेज करो उसको भरो, फिर एक पेज कर दो उसको भर दो, तो ये चीज़ भी मेरी क्लियर हो गई। अब एक बार सोचा कि बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, इस साल पढ़ाई तो मैं कर लूँगी, सब सब बढ़िया है। लाइफ को फिर भी दिक्कत थी, है ना, डेस्टिनी को कुछ और मंजूर था। और फिर आया पहला ट्रबल वहाँ पे, अक्टूबर के लास्ट में मेरा रिजल्ट आया है ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन थर्टी के आसपास, और नवंबर में फिर अपन को पता है दिवाली, दशहरा और Chhath Puja. I am from Bihar, तो छठ पूजा तो भाई बेसिकली मोस्ट लव्ड फेस्टिवल है, है ना। और ये सब सेलिब्रेट करने में ही एक महीने तो निकल गए, कोई दिक्कत भी नहीं था, तब भी कर लेते अभी तो प्रॉपर, क्योंकि वो शायद पहला साल था जब हमारा जो NEET का रिजल्ट था, NEET का एग्ज़ाम था, बहुत लेट हुआ था। अब हुआ ये चीज़, और छठ पूजा के दिन आई गे I remember कि बारह साढ़े बारह बजे मुझे बड़े पापा का फ़ोन आया और उन्होंने एक सिंपल सी स्टेटमेंट बोली कि बेटा जब तक तू गिव अप नहीं करना चाहे तू मत छोड़ना, एंड और I am always there with you, मैं हमेशा तेरे साथ हूँ, तो तुझे लाइफ में कितनी भी डिफिकल्टीज आ रही ना, तू बस गिव अप मत करना, ठीक है। और वो जो चीज़ थी ना, वो मुझे ऐसा उस टाइम पे ऐसा लगा कि ठीक है, है ना। मुझे पहली बात तो ये लगा कि बड़े पापा ऐसा क्यों बोल रहे हैं, और दूसरा ये लगा कि फिर बड़े पापा ने समझाया कि बेटा आज लेट हो गया ना पूजा वूजा में, तो मैं बस भगवान से यही चाहता हूँ कि तेरा सिलेक्शन हो जाए। एंड आप ठीक है, आप फ़ोन रखते हो, आप डिसाइड करते हो कि भाई मतलब मेरे बड़े पापा को मुझ पर कितना कॉन्फिडेंस है और कितना भरोसा है, है ना। और पापा को भी उन्होंने समझाया कि जब तक गिव अप नहीं करना चाहे मत करने देना। ये हुआ सीन, और मैं सोने गई, एक डेढ़ घंटे हुए होंगे, एंड मम्मी मुझे आके उठाई कि यार बड़े पापा इज़ नो मोर, मतलब बड़े पापा ख़त्म हो गए। एंड it was like कि भाई मतलब वो वो हादसा मेरी ज़िंदगी के आज भी सबसे बड़े हादसों में से एक है, क्योंकि बिसाइड में पापा मम्मी मुझे एक इंसान जो सबसे ज़्यादा पसंद करते थे वो मेरे बड़े पापा थे, बहुत ज़्यादा। और मैं भी उनको बहुत ज़्यादा लेवल का पसंद करती थी, बहुत ज़्यादा, है ना। और फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं तो जाऊंगी नहीं, क्योंकि मेरी औकात है नहीं कि मैं उनको जाके फेस कर सकूँ। तो मैंने पापा को बोला पापा आप चले जाओ, मैं नहीं जाऊँगी। फिर पापा मम्मी ने समझाया कि तेरे को बहुत पसंद करते थे, तेरे को बहुत मानते थे, तो तू नहीं जाएगी, अच्छा नहीं लगेगा, वैसे भी आप ड्रॉप लेके प्रिपरेशन कर रहे हो, दस पंद्रह दिन बाद दोबारा स्टार्ट कर देना। हम गए वहाँ पे एंड वो सीन भी बहुत अच्छा नहीं था यार, मतलब वो होने के बाद फिर नवंबर एंड में उनकी डेथ हुई थी और हमारा ऑलमोस्ट दिसंबर दिसंबर हाफ चला गया, क्योंकि हमारे इतने सारे रिचुअल्स होते हैं। और हम दिसंबर के एंड में वापस आए, तब तक कोविड का भी सीन था ही कि क्वारंटीन होना पड़ेगा ये वो करके, तो दिसंबर निकला। जनवरी सेवन को मेरी फ़िज़िक्स की मैम ख़त्म हुई, थोड़े दिन तक तो लगा, फिर ठीक है वो वापस मैं ऑन द ट्रैक हिम्मत करके वापस आई। और उसके बाद फिर क्या हुआ कि मैंने प्रेपरेशन स्टार्ट करी एक्चुअल में, है ना, दोबारा कि चलो अब करेंगे। तो एक तो आप देखो फिजिकल ट्रॉमा इतना तकलीफ़ नहीं देता जितना मेंटल ट्रॉमा देता है। तो थोड़ा बहुत कभी कभी ऐसे याद आ जाता था और कभी कभी लगता था कि यार बड़े पापा वापस आ जाए, काश वापस आ जाए, है ना, भगवान कुछ भी करके मेरे बड़े पापा को वापस ला दे, ये सब सीन दिमाग में चलता रहता था। एंड ठीक है, फिर वो तो नहीं हो सकता था, लेकिन हिम्मत की, फेब्रुअरी में पढ़ा, थोड़ा बहुत बायो स्टार्ट किया और I was a student जिसको थोड़ी सी बायोलॉजी ही कमज़ोर थी और करा कि फिजिक्स केमिस्ट्री तो प्रैक्टिस से कर लूँगी, बायोलॉजी याद नहीं हो पाएगी। और फिर फेब्रुअरी बीता, मार्च बीता, अप्रैल भी थोड़ा बहुत पढ़ा और फिर क्या हुआ कि अप्रैल एंड में मेरी मम्मी को हो गया कोविड। एंड मम्मी के साथ इशू बस एक चीज़ था, क्या था कि मैं और मेरी मम्मी दोनों मतलब एक और लंग डिसीज से सफ़र कर रहे थे जो है अस्थमा। तो कोविड एज यूजुअल आप सब सबके घर में आप सब जानते हो, है ना, किसी ने किसी ने फेस किया ही था। तो वो क्या हुआ, अब मम्मी ने दस दिन तक तो ऐसा था कि दस दिन तो आपको बेयर मिनिमम लगेगा ही रिकवर होने में, ठीक होने में। तो दस दिन के बाद यूजुअली नॉर्मल रिकवरी होनी चाहिए थी, लेकिन मम्मी की रिकवरी हुई नहीं। दस दिन के बाद भी मम्मी को फीवर आ रहा था। फिर डॉक्टर ने रीवा भेजा, सिटी स्कैन करवाया, तो उन्होंने देखा कि उनके मम्मी के पांच लोब्स में से I guess four lobe affected थे और सिर्फ अपर वाला जो राइट का लोब था वो बचा हुआ था। तो उन्होंने ये चीज़ बताया कि अगर दो तीन दिन में अगर मम्मी ठीक नहीं होती तो हमको जबलपुर भेजना पड़ेगा। एंड जबलपुर भेजना वाज अ समथिंग कि मतलब आप कोई गारंटी नहीं ले सकते। उस दिन आके मुझे दोबारा अपनी लाइफ में इतना कमज़ोर फील हुआ, इतना कमज़ोर फील हुआ। मैंने घर के एक एक इंसान को फ़ोन करके ना लिटरली, और I was just saying कि भगवान मतलब मेरे को दुनिया की कोई चीज़ नहीं चाहिए, ना एम बी बी एस की सीट चाहिए, ना अच्छा वेल सेटल लाइफ चाहिए, सिर्फ मेरे को मेरी मम्मी चाहिए। मेरे को जो करना पड़ेगा ना बस तुम रास्ता दिखाओ and I just will do it. एक चीज़ जो थी मेरे को वो डेफिनेटली करनी थी, वो कि मम्मी को किसी भी तरह से सेव करना था। और मम्मी भी ऐसा लग रहा था उस टाइम पे कि मम्मी ना इतने इधर उधर की चीज़ें सुन रही थी ना, तो मम्मी होप लूज़ कर रही थी। तो कुछ समझ नहीं आता कि अब ऐसा होता है हमेशा जब हम M B M B S M B B S कर रहे हैं ना, तो समझ में आता है कि पेशेंट को ठीक करने के लिए पेशेंट का विल पावर बहुत ज़रूरी होता है। तो मैंने मम्मी को फिर पता नहीं कहाँ से दिमाग में आया, मैंने मम्मी को एक दिन प्रॉमिस किया कि मम्मी देख अगर तू ठीक हो जाएगी ना तो आई प्रॉमिस यू कि चाहे ये एग्ज़ाम कितना भी डिफिकल्ट आ जाए, लेकिन मैं इस साल सिलेक्शन लेके रहूँगी। एंड that was पता नहीं रैंडम था, वो इंस्टेंटली आया, बस मम्मी को ठीक होता देखना था, वाज अ ओनली पर्पस। और ये होने के बाद मम्मी को ठीक होने में लग गया मई का एंड तक चला गया एक्चुअली में, क्योंकि मई पंद्रह तक तो मम्मी का नॉर्मली रूटीन था कि मतलब चौदह पंद्रह दिन तो लग जाता ठीक होने में। और at the end of the May starting of the June में मम्मी का जो कोविड का रिपोर्ट था वो अल्टीमेटली फाइनली नेगेटिव आ गया। और खुशी थी बहुत ज़्यादा, ऐसा लग रहा था दुनिया का सबसे बड़ा ट्रॉफी मिल गया है। और उसके बाद फिर क्या हुआ कि डिसाइड किया भाई अब तो हो गया। शुरू के एक हफ्ते नहीं पढ़ पाई क्योंकि मम्मी को बहुत ज़्यादा वीकनेस थी, पोस्ट रिकवरी फेज था तो वीकनेसेस वगैरह था। लेकिन फिर भी मेरी मम्मी ने मुझे ज़िद करके कि बेटा तू पढ़ ले, है ना, और मैं बहुत कम काम करूँगी, जो मुझे डिफ़िकल्ट लगेगा वो आप कर देना। ये हुआ। जून के एंड मतलब मिड वीक से मैंने पढ़ना स्टार्ट किया। शुरू का दस दिन पंद्रह दिन तो ऐसे ही निकला कि समझो मैं किताब खोल के बैठ रही हूँ एंड बिहाइंड द सीन सारी तरह की ओवर थिंकिंग चल रही है, सारी तरह की, मतलब अच्छी से अच्छी और बुरी से बुरी। और टिपिकली आप वो स्टूडेंट हो नहीं, मतलब आप जानते हो कि आपको एक प्रॉपर प्रेपरेटरी टाइम चाहिए, छः महीने, सात महीने, आठ महीने का टाइम चाहिए, और अब आपके पास जो टाइम बच गया है वो ढाई महीने है। इवन अगर पहले हमारा पेपर अगस्त में होने वाला था, तो अगर आप जुलाई देखो तो सिर्फ मेरे पास उस पर्टिकुलर टाइम में तो एक महीने थे, है ना, जुलाई अगस्त बारह या ग्यारह को हमारा पेपर होने वाला था पहले। फिर क्या हुआ, जून के एंड में ही हमको ये न्यूज़ मिला कि पेपर जो है वो इधर शिफ्ट हो गया, बारह अगस्त से शायद बारह सितंबर को शिफ्ट हो गया। एंड दैट वाज समथिंग, उस दिन मेरे को मिला कि भाई बहुत बड़ा चांस है, बहुत बड़ा चांस है, एंड वो अच्छा लगा सुन के। फिर मैंने डिसाइड किया कि चलो अब अब जुलाई आ गया है, जुलाई अगस्त मेरे पास दो महीने हैं प्रॉपर और दस दिन मेरे पास है सितंबर के, तो इसमें जितना कर सकते हैं ना, जितना कर सकते हैं, मतलब मेरा उस पर्टिकुलर टाइम पे करना था काम कि मेरा क्या, मेरे साइड से क्या रोल हो सकता है। मम्मी को, मम्मी की जब तबीयत भी ठीक हुई ना, तो मैंने लाइफ की एक लेसन सीखी कि अगर आप अपना बेस्ट देते हो ना, तो सिचुएशन चाहे कितनी भी इम्पॉसिबल होती है ना, वो आपके ही फेवर में काम करती है अल्टीमेटली। ये मैंने मम्मी के कोविड से बहुत उससे सीखा था कि मुझे भी कोई आइडिया नहीं था, I was not at all a doctor, लेकिन गिरते पड़ते इधर उधर यूट्यूब डॉक्टर सबसे कंसल्ट करते करते फाइनली मम्मी ठीक हो गई। तो फिर एग्ज़ाम तो फिर भी बहुत छोटी चीज़ है यार, बहुत छोटी चीज़ है। तो डिसाइड किया मैंने, जुलाई से पढ़ना स्टार्ट किया। तब मेरा एक फ्रेंड था आदि, मैंने उसको फ़ोन किया एंड उसको उसके ही वॉज अ स्टूडेंट जिसके थ्री फिफ्टी फाइव आ चुके थे इससे पिछले अटैम्प्ट में बायो में, और मैं ऐसी स्टूडेंट में मतलब जिसके पता था जिसको कम होगा तो बायो होगा कम। तो मैंने उससे पूछा तो उससे मेरे को बस एक चीज़ बोला कि काजू रोज़ एक यूनिट बायोलॉजी का करना शुरू कर दे, रीड करती जा बस, है ना, टाइमर लगा दो घंटे ढाई घंटे बायोलॉजी रीड कर। और ये काम मैंने शुरू किया। तो मैंने हर रोज़ डिसाइड ही था कि मैं वह फिजिक्स छोड़ सकती हूँ, केमिस्ट्री छोड़ सकती हूँ, लेकिन बायोलॉजी नहीं छोड़ सकती। और टाइम कम था तो ये भी पता था कि फिजिक्स के सारे चैप्टर हो नहीं पाएंगे, तो डिसाइड किया कि कौन से चैप्टर जो छोटे हैं और जिससे क्वेश्चन भी अच्छे बनते हैं, जैसे कि मॉडर्न मॉडर्न किया, यूनिट एंड डायमेंशन किया, काइनेमेटिक्स बनता था काइनेमेटिक्स किया, करंट किया, इलेक्ट्रोस्टैट किया, ये सब चैप्टर्स किए जो थोड़े बहुत दस बारह चैप्टर्स के आसपास ही मैंने करे थे। आ, लेकिन पता था कि जो सेफर साइड होगा ना मेरा वो केमिस्ट्री और बायोलॉजी होगा, क्योंकि आई वॉज अ स्टूडेंट जिसके नाइन्टी फाइव मार्क्स आए हैं बोर्ड्स में केमिस्ट्री में, और पहले भी जब पेपर भी दिया था तो chemistry was a strong subject. तो दो सब्जेक्ट पे मुझे खेलना था, मुझे पता था। और तब तक कट ऑफ जाता था कम, मतलब उससे एक साल पहले फाइव सिक्सटी, उससे एक साल पहले फाइव फोर्टी फाइव, तो कट ऑफ कम होता था यूजुअली, खासकर स्टेट गवर्नमेंट का कट ऑफ तो बहुत कम था। तो सुबह से सुबह बायोलॉजी की यूनिट पढ़नी शुरू की, उसके बाद अब केमिस्ट्री आपको स्ट्रॉन्ग करना है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, तीनों टाइम देना पड़ेगा केमिस्ट्री को, लाइक ऑर्गेनिक भी देना पड़ेगा, फिजिकल भी देना पड़ेगा, इनऑर्गेनिक भी देना पड़ेगा। तो मैंने सोचा इनऑर्गेनिक है तो बोरियत, तो मैं क्या करूँगी, ऑर्गेनिक डेढ़ घंटे के बाद आधे घंटे का टाइम मैं दूंगी इनऑर्गेनिक को, फिर और फिजिकल डेढ़ घंटे पढ़ने के बाद फिर आधे घंटे टाइम दूंगी इनऑर्गेनिक को, कि एक घंटे इनऑर्गेनिक तो भाई मेरा ब्रेन ही वो हो जाएगा, फटीग हो जाएगा। यही किया मैंने। और फिजिक्स को टाइम दिया एक्चुअली मैं दो से तीन घंटे, मतलब जब पूरा पेपर का टाइम जो होता था ना आ, मतलब दो से पाँच वाला ड्यूरेशन, वो फिजिक्स को दिया। और फिर भी नहीं हो पाया यार, बहुत सारे चैप्टर्स छूट गए थे, बहुत सारे क्या लगभग सारे छूट ही गए थे, कुछ कुछ ही हो पाए थे। और पता था कि अगर मेरे को फाइव सेवेंटी पे जाना है तो मेरे को ये चैप्टर मैं स्किप कर सकती हूँ, बट रिस्क था ना कि अगर आपके थ्री फोर्टी नहीं आए बायो में तो, राइट। लेकिन करना था, ये ऑप्शन ये सब सोचा नहीं, बस करते गए करते गए करते गए। और एग्ज़ाम से एक हफ्ते पहले मॉक टेस्ट देना शुरू किया, क्योंकि syllabus ही तब खत्म हुआ था। दी रिवीजन कब क्या, तो रिवीजन की मेरी एक आदत आदत अच्छी थी कि जो मैंने सुबह से लेकर रात तक पढ़ा वो आज ही पढ़ा, और एक दिन डिसाइड कर दी थी कि आज बैठ के मैंने जितना भी पढ़ा वो रिवाइज़ करेंगे, मतलब चार दिन पाँच दिन छः दिन के बाद। तो और अट्ठाईस दिन का प्रॉपर एक शेड्यूल ही बना लिया, मतलब syllabus कि मुझे आज ये वाला चैप्टर करना है, आज ये वाला चैप्टर करना है, आज ये वाला चैप्टर करना है। तो हर चार दिन के बाद मुझे एक दिन का गैप मिलता था जिसमें मैंने जो चार दिन पढ़ा है उसका रिवीजन हो जाता था। मॉक टेस्ट दिया नहीं और खुद से कंपैरिजन का कभी मौका ही नहीं मिला। ये सोचा कि कोई कोई अगर मुझे बता दे कि दी मैं NEET का एग्जाम ढाई महीने में क्रैक कर सकता हूँ तो मैं बिल्कुल अलग ही लेवल पे पहुँच जाऊँगा, मतलब मैं कर लूँगा क्रैक। लेकिन मैंने कोशिश भी की, पता है, एक तो मुझे खुद को भी अच्छा नहीं लग रहा था कि यार कौन ही बताएगा पहली बात, और दूसरा लेकिन मैंने फिर भी एक दो जगह पूछा लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, तो मतलब समझ में आ गया कि ठीक है नहीं हो, मतलब नहीं ही बताना है। ये होने के बाद जब डिसाइड किया और फिर पढ़ना शुरू किया, अब दूसरा झटका कब लगा पता है, वी एक हफ्ते पहले मॉक टेस्ट जब देना शुरू किया तो मार्क्स आ रहे फोर थर्टी, फोर सेवेंटी, फोर फिफ्टी। तो दूसरा झटका लगा कि भाई तीन दिन बाद पेपर है, पाँच दिन बाद पेपर है और मैं अभी हूँ साढ़े चार सौ पे, मम्मी को प्रॉमिस करके रखा है, ठीक है। और दूसरा जो मेरा रीज़न था ना करने का बच्चों, वो ये था कि एक बार मेरे अंकल को एक पापा ने, पापा को एक अंकल ने बोल दिया था ये चीज़ कि पहली बात तो लड़की है, दूसरी बात घर की बड़ी है, और तीसरी चीज़ कि ग्रेजुएशन छुड़वा दिया, और चौथी चीज़ कि इतना इतना ड्रॉप दिला के लड़कियों का एमबीबीएस करवाना कोई वर्थ it नहीं है, अल्टीमेटली होनी शादी ही है। तो वो मुझे मतलब मेरे लिए तो ऐसे वो मेरे पापा का ही कांस्टेंट सपोर्ट था, है ना, कि उन्होंने इतनी बातें सुनने के बाद भी मतलब मुझे कभी ये फील नहीं होने दिया कि तू नहीं कर सकती है। तो ये चीज़ था, ये मेरा वाई था। और एग्ज़ाम हॉल के दिन बस एक चीज़ सीख ली थी कि भाई ना इधर देखूंगी ना इधर देखूंगी ना इसको देखूंगी ना उसको देखूंगी, पता है जितनों को देखूंगी ना जिनके चेहरे पे स्माइल दिखेगी ना उन मेरा कॉन्फिडेंस की धज्जियाँ उड़ जाएगी। यही किया मैंने, है ना। और बिल्कुल चंद्रभेदी बिल्कुल एकदम प्रो मैक्स लेवल पे, है ना, कोई टेंशन नहीं, कोई स्ट्रेस नहीं, कोई वो नहीं है। पेपर गया भी अच्छा, पता है, मतलब बायोलॉजी बहुत शानदार गया, केमिस्ट्री भी अच्छा गया था, दो तीन मैंने सिली मिस्टेक की केमिस्ट्री में, फिर भी ओ एम आर फीलिंग अच्छी गई थी, सबसे बड़ी खुशी इस चीज़ की थी। गलती हो गई फिर से फिजिक्स में, मतलब पढ़ा भी नहीं था और जितने क्वेश्चन किए उतने तो ठीक थे, लेकिन पढ़ा भी नहीं था यार फिजिक्स अच्छे अच्छे से, तो अच्छा नहीं ही जाएगा मोस्ट प्रोबेबली।
और एग्ज़ाम हॉल में आने से पहले तब भी मतलब ये नहीं दिख रहा कि मैंने बायो अच्छा किया, ये दिख रहा है कि मैंने फिजिक्स अच्छा नहीं किया। तो नर्वस हूँ और थोड़ा सा डर भी है। और फिर कुछ नहीं, फिर आए एग्ज़ाम से, चेक नहीं किया मैंने, ओ चेक तो बिल्कुल नहीं किया। चेक मैंने कब किया, जब दस बारह दिन हो गए, मैं थोड़ा सा नॉर्मल काम डाउन हो गई, तब जाके चेक किया। और पापा को बताया पापा इतने मार्क्स आ सकते हैं, और मैंने उस समय ना एग्जैक्ट प्रेडिक्ट करा था कि पापा मेरे फाइव सिक्सटी आ रहे हैं, ठीक है। और जब ओ एम आर आया ना मेरे पास एक्चुअली फ़ोटो, तो मेरा सबसे बड़ा डर कि अगर मैंने इस बार भी ओ एम आर में गलती की होगी तो मेरे मेहनत पे तो कचरा हो जाएगा। पर उस साल बाय गॉड ग्रेस माता रानी का वो था, मम्मी पापा बड़े पापा का वो था कि नहीं हुआ ओ एम आर फिलिंग में गलती। And I just won out the most, क्या बोलते हैं, मोस्ट सबसे बड़ा फियर मेरा कि भाई ओ एम आर गलती नहीं की मैंने इस साल। और जिस दिन आई ना एग्ज़ाम देके, उस दिन से तुम लोग को मैंने पहले भी बताया कि मैं बहुत ज़्यादा लॉ ऑफ अट्रैक्शन में बिलीव करती थी। जब मम्मी ठीक हो गई ना तो विश्वास इतना ज़्यादा बढ़ गया ना कि भाई मैं कुछ भी कुछ भी मिल सकता है मेरे को, कुछ भी मिल सकता है, एनीथिंग। और अगर मेरे को वो नहीं मिल रहा है मेरे सब कुछ करने के बाद, definitely it's not on my destiny. बस ये चीज़ डिसाइड कर लिया और स्क्रिप्टिंग करती गई करती गई करती गई। एग्ज़ाम रिजल्ट आया, वो आया फाइव सिक्सटी मार्क्स। और ऐसा साल था मतलब कि अगर फाइव सिक्स कट ऑफ एक्सपेक्टेड था फाइव सिक्सटी वन, फाइव सिक्सटी टू, फिर नर्वसनेस, फिर फिर लाइफ ने एक वो किया कि बेटा इतनी आसान तो ज़िंदगी होती नहीं है, है ना। तो फाइव सिक्सटी टू आया और कट ऑफ एक्सपेक्टेड था। And I was like literal मैं फिर भी स्क्रिप्टिंग कर रही हूँ कि थैंक यू गॉड मुझे मिल गया, थैंक यू गॉड मुझे मिल गया। मेरे को नहीं फ़र्क पड़ रहा कौन क्या बोल रहा है, कैसा बोल रहा है, किसका क्या पर्सपेक्टिव है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा। मेरे को जो फ़र्क पड़ रहा है वो ये कि मेरे को मिल चुका है, बस ये चीज़ कि मेरे को मिल। जब जब मुझे लगा ना कि नहीं हो सकता, तब तब मैं अपने एफर्मेशन को दोबारा घुसा देती थी। और फाइनली तुमको विश्वास नहीं होगा, थर्टियथ जनवरी को मेरा रिजल्ट आया था। और कहाँ मैं प्राइवेट कॉलेज का सोच रही थी कि मैं मुझे प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, से कहाँ I got selected in first round. और फर्स्ट राउंड का कट ऑफ मेरे मार्क्स से आठ नंबर नीचे था, मतलब फर्स्ट राउंड का कट ऑफ बंद हुआ फाइव फिफ्टी टू पे, माई मार्क्स वाज फाइव सिक्सटी। तो ओवरऑल अल्टीमेटली हुआ ये कि at that year I literally got my government college. तो पता है जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है ना बच्चों, जो मेरी जर्नी से अगर तुमको कुछ सीखना है ना, तो ये सीख सकते हो ना कि लाइफ तुमको धक्के देती है, लाइफ तुमको शायद बार बार नीचे खींचेगी, वो सिर्फ टेस्ट होता है। क्योंकि पता है अगर हमारा भरोसा खुद पे होना और मम्मी पापा घर वाले का आशीर्वाद होता है ना, गॉड की ब्लेसिंग होती है ना, यूनिवर्स अगर आपके साथ है ना, तो any impossible will be possible. मुझे नहीं पता कि ढाई महीने बाद तुम्हारा जो रिस्पॉन्स होगा, तुम्हारा जो रिज़ल्ट होगा वो कैसा होगा, लेकिन बस एक चीज़ बच्चों कि ढाई महीने पहले जो तुम्हारा रिस्पॉन्स होना चाहिए, तुम्हारा जो हार्डवर्क और सेक्रीफाइस होना चाहिए ना, वो बिल्कुल पीक लेवल पे होना चाहिए कि बस शिद्दत से आके बता सको कि दी अगर अब मेरे को नहीं भी होता है ना सिलेक्शन, तो मुझे पता है कि मैं इससे ज़्यादा नहीं कर सकती थी। That's it. हारना बहुत आसान है, गिव अप करना बहुत आसान है, पर एंड डे से एक दिन पहले तक हार नहीं मानना और घिसना, लड़ना, स्ट्रगल करना, सैक्रिफाइस करना मुश्किल है, दैट टेक्स द चैलेंज, और वो आपको एक अच्छा डॉक्टर बनाता है। और अब मेरे को रियलाइज़ होता है ना बच्चों कि दैट वाज डेस्टाइंड, एंड शायद अगर मुझे वो फर्स्ट ईयर में मेरा सिलेक्शन हो गया होता ना, तो मैं वो काजल दीदी नहीं होती जो आज तुम लोगों के साथ हूँ। मैं वो काजल दीदी नहीं होती जो फिजियोलॉजी वाले बच्चे को, एम बी बी एस वाले बच्चों को फिजियोलॉजी पढ़ा सके। मैं वो काजल दीदी नहीं होती जिसके पास इतना एक्सपीरियंसेस होता। मतलब ऐसा होता फर्स्ट ईयर में सिलेक्शन हो गया, मेडिकल कॉलेज एंजॉय कर रहे बस, बट वो अच्छी चीज़ नहीं है। लाइफ उनके ही टेस्ट लेती है ना जिनका मतलब जिनका यूनिवर्स चाहते हैं ना कि जिनके पर्पस बड़े हों, टेस्टिंग भी उनकी बड़ी ही होती है। तो बच्चों मुझे नहीं पता कि तुम अभी कौन से फेज़ में हो, क्या फील कर रहे हो, बस मुझे एक चीज़ पता है कि देखो अगर तुम एंड तक गिव अप नहीं करते हो ना, अगर तुम अपने एक एक दिन का सिर्फ हिसाब रखते हो ना कि दी आज मैंने इतना पढ़ा, या मैं गिव अप नहीं करूँगी till the end, even the day before my examination, तो रिज़ल्ट तुम्हारे हक में होगा। डेफिनेटली रिज़ल्ट तुम्हारे हक में होगा। मतलब everything fall for you, universe, nature सब आपके लिए है, सब आपकी हेल्प करने के लिए बैठे हुए हैं। वो सिर्फ ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कब तुम उनसे हेल्प मांगोगे और कब तुम्हारे एक्शन इतने बड़े होंगे ना कि यूनिवर्स को, तुम्हारी किस्मत को भी तुम्हारे आगे झुकना पड़े। डिफ़िकल्टी सिचुएशन तो आएंगी ही लाइफ में, लाइफ है, अगर हर अच्छी चीज़ होगी ना बच्चों तो तुमको ये समझ नहीं आएगा। अगर तुमको सारी लाइफ में अच्छा ही मिलेगी ना तो तुमको दुख का एहसास नहीं होगा। अगर तुम रोओगे नहीं ना तो तुम्हें ये समझ नहीं आएगा कि रोने के बाद जो हंसने में मज़ा है ना वो एक्चुअली सिर्फ हंसते रहने में नहीं है। अगर तुम गिरोगे नहीं ना तो गिरने के बाद खुद को समेटना, खुद को बिल्कुल ऐसे झाड़ना और फिर वापस चलने में जो मज़ा है ना वो सिर्फ चलने में नहीं है। लोगों के ताने सुनना, इसमें जो मज़ा है ना वो बिना ताने सुनने चलते रहने में मज़ा नहीं है। तुमको लग रहा होगा ना दिया सब ताने मारे, आज कोई साथ में नहीं है, क्योंकि ये तुमको स्ट्रांग बनाएंगे। कल को जाके अगर तुम्हें अपनी जर्नी शेयर करनी होगी बच्चों, तो ऐसा कोई तो कुछ तो मोमेंट होना चाहिए ना जहाँ मुझे लगे कि हाँ यार इस बंदी का तो मतलब गिव अप करने वाली थी, कुछ नहीं हो सकता था, लेकिन इसने गिव अप नहीं किया, she still did it, he still made it, है ना। तो यही चीज़ बताना था बच्चों। और बताना अगर तुम लोगों को थोड़ा मोटिवेशन मिला, तुम लोगों को अगर लगा कि दी मैं गिव अप नहीं करूँगा एंड तक, तो बताना, ठीक है। और कैन आई क्रैक की जगह ये पूछना शुरू कर दो कि दी कैसे करूँ, जो लगना लगेगा ना सब करूँगा। और उससे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ पता है क्या है, सिर्फ अपना वाई क्लियर रखो। दी कुछ भी हो सकता है, शायद किसी के रिलेशनशिप ख़त्म हो गए, है ना, किसी का, किसी के मम्मी पापा ने कुछ बोल दिया, किसी के मम्मी पापा को किसी ने कुछ बोल दिया है, है ना। तो बस अपना वाई क्लियर रखो, rest the entire journey will be totally entirely yours, सिर्फ तुम्हारा होगा। भगवान, यूनिवर्स, गॉड, नेचर सब तुम्हारे साथ है। तुम हो क्या खुद के साथ, क्वेश्चन ये है। इस वीडियो के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.